नमस्कार दोस्तों, मैं हूं चांदनी और आप देख रहे हैं next9 bhojpuriya। इन दिनों bhojpuri industry में जहां कई सारी फिल्में आती हैं, कई सारे एल्बम आते हैं, तो कई बार bhojpuri industry के स्टार्स अपनी किसी न किसी बात को लेकर आ जाते हैं चर्चे में। वहीं अगर बात की जाए इन दिनों भोजपुरी के सुपरस्टार्स की, तो बता दें आपको कि भोजपुरी के ऐसे तमाम सुपरस्टार्स हैं जो कि अपनी फिल्मों में हीरो तो होते ही हैं, लेकिन रियल लाइफ में अपने से जुड़े तमाम लोगों के साथ कुछ ऐसा करते हुए नजर आते हैं, उनके साथ कुछ इस तरह बॉन्ड शेयर करते हुए नजर आते हैं कि वो लोगों के खासा हीरो भी बन जाते हैं। रियल हीरो अगर कहा जाए तो ये भी गलत नहीं है। बता दें आपको कि इन दिनों bhojpuri industry में तमाम तरह की खबरें आ रही हैं जो कि फिल्मों से जुड़ी हुई हैं, एल्बम से जुड़ी हुई है, गानों से जुड़ी हुई है और साथ ही साथ भोजपुरी के स्टार्स से जुड़ी हुई हैं। और इस खास प्रोग्राम ट्रेंडिंग भोजपुरी में मैं आप सभी के सामने वो खास खबरें लेकर आती हूँ जो कि इन दिनों काफी ज्यादा चर्चा में रहती हैं और काफी ज्यादा ट्रेंडिंग में रहती है और साथ ही साथ कई सारी वीडियोस और फोटोज सोशल मीडिया पर ऐसी होती हैं जो कि वायरल होती रहती हैं और लोग उन खास वीडियोस फोटोज को देखना भी पसंद करते हैं और साथ ही साथ सुनना पसंद करते हैं। बता दें आपको कि जहां bhojpuri industry में तमाम तरह की फिल्में बनाई जा रही हैं, तो फिल्मों की कहानी को लेकर भी तमाम तरह की खबरें सामने आती रहती हैं। और अगर बात की जाए इन खबरों की, तो बता दें कि कई सारी खबरें ऐसी होती हैं जो कि काफी ट्रेंड में रहती हैं और फिल्मों से तो जुड़ी ही होती हैं, लेकिन साथ ही साथ भोजपुरी के एक्टर और एक्ट्रेसेस से भी जुड़ी रहती हैं। बता दें कि इन दिनों भोजपुरी के जो सुपरस्टार्स हैं पवन सिंह, खेसारी लाल यादव, दिनेश लाल यादव, निरहुआ, इनसे भी जुड़ी तमाम तरह की खबरें आ रही हैं। जहां ये लोग 2019 के लिए आप सभी के लिए मनोरंजन का पैकेज तैयार कर रहे हैं, तो वहीं इन दिनों वो एक के बाद एक नया एल्बम सॉन्ग निकाल रहे हैं और वो न्यू ईयर यानी कि 2019 के स्वागत के लिए काफी जोरों शोरों से तैयारियां कर रहे हैं। बता दें दोस्तों आपको कि इन दिनों जहां खेसारी लाल यादव अपने तमाम तरह के एल्बम को लेकर चर्चे में है, तो वहीं पवन सिंह अपने फिल्म और एल्बम दोनों को ही लेकर काफी ज्यादा चर्चे में है और तमाम तरह की फोटोज भी उनकी सोशल मीडिया पर आती रहती हैं। वहीं अगर बात की जाए इन सुपरस्टार्स से हटकर कुछ स्टार्स की जो कि अभी उभरते हुए सुपरस्टार्स उन्हें कहें तो ये गलत नहीं होगा। मैं बात कर रही हूँ प्रमोद प्रेमी, रितेश पांडे और तमाम तरह के ऐसे ही कुछ खास एक्टर्स के बारे में जो कि इन दिनों जिन्होंने काफी कम टाइम में bhojpuri industry में अपना एक नाम बनाना, बनाने में काफी ज्यादा सक्सेस हुए और साथ ही साथ इन दिनों उनके पास भी तमाम तरह की फिल्में देखने को मिल रही हैं और साथ ही साथ इन दिनों वो कई सारी फिल्मों की शूटिंग में बिजी हैं।
बता दें आपको कि इन दिनों जहां स्टार्स जो पवन खेसारी और निरहुआ जो हैं वो अपनी फिल्मों की शूटिंग में बिजी हैं, तो कोई ऐसे स्टार्स भी हैं जो कि इन दिनों काफ़ी चर्चा में हो और उनके पास तमाम तरह की ऐसी फिल्में हैं जो लोग काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं। तो दोस्तों चलिए नज़र डालते हैं पहली खबर पर, और पहली खबर ये है कि हाल ही में खेसारी लाल यादव का गाना आया है न्यू ईयर पार्टी सॉन्ग, और इस पार्टी सॉन्ग को हर कोई काफ़ी ज़्यादा पसंद कर रहा है। बता दें आपको कि इससे पहले भी खेसारी लाल यादव के कई सारे सॉन्ग आए हैं और इससे पहले कुछ टाइम पहले उनका एक सॉन्ग आया था लवर का ग्रीटिंग कार्ड आया है, और इस एल्बम को जहां लोगों ने पसंद किया तो वहीं इस एल्बम के बारे में लोगों का क्या कहना है और इस एल्बम को लेकर क्या कुछ खबरें आ रही हैं, चलिए दिखाते हैं आपको इस खास रिपोर्ट में।
इन दिनों जहां 2018 की विदाई और 2019 के स्वागत की तैयारियों में आम लोग जोर शोर से जुटे हैं, तो वहीं इस मामले में भोजपुरी के सुपरस्टार्स भी कम नहीं हैं। और हाल ही में खेसारी लाल यादव की तरफ से आ रही है एक बड़ी खबर। बता दें कि हाल ही में उनका एक नया एल्बम रिलीज हुआ है जिसका नाम है नया साल के पार्टी। वहीं बता दें कि इससे पहले भी खेसारी लाल यादव ने नए साल के लिए एक एल्बम रिलीज किया था जिसके बोल थे लवर का ग्रीटिंग कार्ड आया है। बता दें कि खेसारी के इस एल्बम को जहां लोगों का ढेर सारा प्यार मिला, तो वहीं इस एल्बम को भी लोग खासा पसंद कर रहे हैं। और साल 2018 के जाते जाते और भी कई एल्बम खेसारी लाल यादव की सामने आने वाली हैं, ऐसी खबरें आ रही हैं। लेकिन अब ये भी देखना काफी मजेदार होगा कि इन एल्बम के साथ साथ खेसारी लाल यादव की फिल्में 2019 में कितना कमाल दिखा पाती हैं। नेक्स्ट नाइन भोजपुरिया से चांदनी की रिपोर्ट।
तो दोस्तों ये थी खेसारी लाल यादव की नई एल्बम जो कि आपको न्यू ईयर के लिए खासा तोहफा अगर कहा जाए तो गलत नहीं होगा। उन्होंने अपने फैंस के लिए ये खास तोहफा रखा है और ये खास तोहफा दिया है उन्हें न्यू ईयर से पहले। अब देखना ये भी मजेदार होगा कि न्यू ईयर के आने तक क्या कुछ नया लेकर आते हैं खेसारी, कौन-कौन से नए एल्बम लेकर आते हैं और लोगों को वो एल्बम कितने पसंद आते हैं। तो वहीं अगर अगली खबर की तरफ हम रुख करें तो बता दें आपको कि अगली खबर है वो भी काफी खास है। जी हाँ, बता दें कि साल 2018 में ही bhojpuri industry में अपनी कदम रखने वाले एक्टर प्रमोद प्रेमी, जिन्होंने फिल्म चना जोर गरम से काफी ज्यादा तहलका मचाया था और उसके बाद एक के बाद एक उनकी तमाम तरह की फिल्में आई और अब वो उन खास चेहरों में शुमार हो चुके हैं भोजपुरी के, जो कि इन दिनों bhojpuri industry को कई अच्छी और हिट फिल्में दे रहे हैं और साथ ही साथ कई एल्बम भी दे रहे हैं। तो हाल ही में प्रमोद प्रेमी का एक एल्बम सामने आया है जो कि काफी ज्यादा अच्छा है और काफी मस्त है। बता दें आपको कि इस एल्बम के बोल ऐसे बताए जा रहे हैं कि न्यू ईयर में शादी, नया साल में शादी, ऐसे करके इसका बोल है। फिलहाल मुझे पूरी तरह तो याद नहीं आ रहा, लेकिन इस खास एल्बम को लेकर क्या कुछ खबरें आ रही हैं और इस खास एल्बम का पूरा नाम क्या है, वो सारी बात हम आपको इस खास रिपोर्ट में बता रहे हैं। तो चलिए फटाफट नजर डालते हैं क्या कुछ है उनके इस खास एल्बम में।
इन दिनों भोजपुरी के उभरते हुए स्टार प्रमोद प्रेमी जहां अपनी कई बातों को लेकर चर्चे में रहते हैं, तो हाल ही में उनसे जुड़ी एक खास खबर सामने आई है। दरअसल प्रमोद प्रेमी का सोशल मीडिया पर एक नया एल्बम सामने आया है, जिसका नाम है शादी भइल नया साल में। बता दें कि इस एल्बम को रिलीज किए हुए महज कुछ घंटे ही हुए हैं और इसे अब तक कई व्यूज मिल चुके हैं। बता दें कि प्रमोद प्रेमी इन दिनों कई तरह की फिल्मों को लेकर भी चर्चे में हैं और दर्शकों को उनकी आने वाली फिल्मों का बड़ी बेसब्री से इंतजार भी है। वहीं बता दें कि प्रमोद प्रेमी ने एक्टिंग फील्ड में इसी साल 2018 में कदम रखा था। फिल्म चना जोर गरम से एंट्री करने के बाद उन्होंने एक के बाद एक बड़ी नई फिल्में की और आज वो bhojpuri industry के जाने माने चेहरों में शामिल हो चुके हैं, जिससे ये तो साफ है कि प्रमोद प्रेमी के अंदर कहीं ना कहीं एक्टिंग करियर को लेकर काफी ज्यादा हुनर है और वो अपने हुनर को निखारने में कोई कमी नहीं करते। लेकिन अब ये भी देखना काफी मजेदार होगा कि इस एल्बम को लोग और कितना पसंद करते हैं और बाकी के सुपरस्टार्स तक ये एल्बम पहुंच पाता है या नहीं, यानी कि बाकी के सुपरस्टार्स के एल्बम को ये एल्बम टक्कर दे पाता है या नहीं। नेक्स्ट नाइन भोजपुरिया से जानने की रिपोर्ट।
तो दोस्तों ये थी एक एल्बम जो कि अभी हाल ही में प्रमोद प्रेमी ने गाया और इस गाने को काफ़ी ज़्यादा पसंद भी कर रहे हैं लोग और साथ ही साथ कई सारे वो एल्बम तो लेकर आ ही रहे हैं, लेकिन आने वाले टाइम में उनके पास ढेर सारी फिल्में हैं जो कि आपको देखने को मिलेंगी। बता दें आपको कि प-, प्रमोद प्रेमी उन तमाम टैलेंटेड एक्टर्स में से एक हैं जो कि हमेशा ही अपनी किसी न किसी बात को लेकर चर्चे में बने रहते हैं और हमेशा ही उनकी कोई ना कोई नई फिल्म की चर्चा सामने रहती है। तो वहीं वो कई सारे एल्बम भी दे चुके हैं और बता दूं आपको कि एक्टिंग से पहले वो एल्बम ही बनाते थे और सिंगिंग से ही उन्होंने अपने करियर की शुरुआत की है। और अब ये भी देखना काफी मजेदार होगा कि 2019 में प्रमोद प्रेमी क्या कुछ खास लेकर आते हैं अपने दर्शकों के लिए। तो वहीं अगर अगले, अ, खबर की तरफ रुख किया जाए तो वो खबर भी हमारे सबसे ज्यादा सुपरस्टार कहे जाने वाले एक्टर खेसारी लाल यादव की तरफ से आ रही है। बता दें आपको कि खेसारी लाल यादव जहां तमाम तरह की फिल्में, गाने, एल्बम और तमाम तरह की वीडियोस लेकर आते हैं, तो वहीं इन दिनों वो एक और बात को लेकर चर्चे में रहते हैं। इन दिनों ही नहीं, वो बहुत पहले से ही एक बात को लेकर चर्चे में रहते हैं और वो है उनके अपने जी हाँ, बता दें आपको कि उनके अपने हैं जो कि उनसे जुड़े हुए लोग हैं, भले ही वो रिश्तेदार ना हो, भले ही उनका उससे खून का रिश्ता ना हो, लेकिन जो भी उनसे जुड़ा है, उनके मैनेजर हुए, उनके भाई हुए, उनके दोस्त हुए, उनके फैन हुए, उनके फ्रेंड्स हुए, चाहे जो भी हो, और अपनी फैमिली की तो बात ही अलग है, वो हर किसी के साथ एक अपनापन जैसा बिहेवियर रखते हैं, अपनेपन जैसा व्यवहार रखते हैं और इसीलिए वो हमेशा ही अपने से जुड़े, अपनी फिल्मों से जुड़े हर किसी को, हर किसी के ज़िंदगी के किसी खास मौके पर, यानी कि जन्मदिन हो या शादी हो या फिर हो कोई खास इवेंट, हमेशा ही शुभकामनाएं देना नहीं भूलते। और जब बात शादी की हो तो शादी में वो हमेशा ही शरीक होने की कोशिश करते हैं, रंग जमाने की कोशिश करते हैं। और ऐसा ही हुआ उनके मैनेजर सोनू पांडे के साथ। जी हाँ, उनकी शादी में खेसारी लाल यादव उनके भाई, बड़े भाई की तरह नजर आए, उनके साथ हमेशा हर जगह खड़े हुए और साथ ही साथ खेसारी लाल यादव वहां पर उनकी सालियों के साथ मजाक मस्ती करते हुए भी नजर आए और वहां का माहौल खुशनुमा बनाते हुए नजर आए। तो दोस्तों चलिए डालते हैं इस खास रिपोर्ट पर एक नजर और देखते हैं कि खेसारी लाल यादव ने सोनू पांडे के ससुराल में जाकर क्या कुछ किया और वहां के लोगों का कैसा रिएक्शन था खेसारी के इस मस्ती मजाक भरे मूड पर।
भोजपुरी के सुपरस्टार खेसारी लाल यादव हमेशा ही अपनी किसी न किसी बात को लेकर चर्चे में बने रहते हैं। और अगर बात की जाए उनके पर्सनल लाइफ की तो बता दें कि जहां फिल्मों में वो अपनी अदायगी और हीरोगिरी से सबके दिल पर राज करते हैं, तो वहीं वो खुद से जुड़े लोगों के साथ भी दिल से रिश्ता निभाने के लिए जाने जाते हैं। वहीं बता दें कि हाल ही में उनके मैनेजर सोनू पांडे की शादी की एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है, जिसमें सोनू की सालियां खेसारी संग मजाक करती नजर आ रही हैं और वो सोनू पांडे के साथ एक बड़े भाई की तरह बैठे हुए नजर आ रहे हैं। बता दें आपको कि खेसारी लाल यादव भी उनके साथ काफी खुश नजर आए और सालियों के साथ ढेर सारी मजाक मस्ती भी करते दिखाई दिए। बता दें कि खेसारी लाल यादव हमेशा ही अपने खुले अंदाज के लिए जाने जाते हैं और साथ ही खेसारी ने इस शादी में खूब चर्चा भी बटोरी। वहां मौजूद लोगों के साथ घुल मिल कर मजाक मस्ती करते हुए नजर आए, तो वहीं सोनू पांडे के साथ एक बड़े भाई की तरह कंधे से कंधा मिलाकर खड़े रहे और ये नजारा भी देखते ही बनता था। नेक्स्ट नाइन भोजपुरिया से चांदनी की रिपोर्ट।
तो दोस्तों जैसा कि आप लोगों ने देखा कि खेसारी लाल यादव का किस तरह का बिहेवियर रहता है लोगों के साथ और उनकी सालियों के साथ भी वो काफ़ी मस्ती करते हुए नजर आए। सालियां उनको ज़बरदस्ती खिलाती तो वो खाते ही जाते और साथ ही साथ मना कर रहे हैं, लेकिन ज़बरदस्ती करने पर उन्हें खाना ही पड़ रहा था। तो साथ ही साथ और सालियों ने उन्हें उनके साथ ढेर सारा मजाक किया तो खेसारी भी अपना उनके साथ घुल मिल गए। तो ये कुछ ऐसी बातें होती हैं जो कि एक स्टार को सुपरस्टार बनाने में मदद करती हैं, जो कि खेसारी लाल अंदर के, खेसारी लाल जी के अंदर है।
तो वहीं आज की ताज़ा खबरों में हमने आपको बताई ये कुछ खास खबरें जो कि इन दिनों काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडिंग में है, चर्चे में है। लोग इन्हें देखते हैं, सुनते हैं, समझते हैं और इन खबरों पर लोगों की नज़रें बड़ी ही बारीकी से बनी रहती है। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही, लेकिन अगले प्रोग्राम में मैं फिर से हाजिर होंगी आप सभी के सामने कुछ ऐसी ही खास खबरें लेकर जो कि इन दिनों ट्रेंडिंग में है। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त और आप देखते रहिए नेक्स्ट नाइन भोजपुरिया।